राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, भाई बहन का त्योहार रक्षाबंधन हर साल सावन माह की पूर्णिमा पर मनाया जाता है। रक्षाबंधन पर बहनें अपने भाई की कलाई पर राखी बांधकर उनसे अपनी रक्षा की और हर परिस्थिति में साथ निभाने का वचन लेती हैं। साथ ही अपने भाई की लंबी आयु और सुख समृद्धि की कामना भी करती हैं। सावन माह शुरू होते ही बहनें रक्षाबंधन की तैयारी करने लग जाती हैं। बाजार में भी सुंदर रक्षा सूत्र की भरमार होती है। शास्त्रों में रक्षाबंधन पर्व का विशेष महत्व बताया गया है। यह पर्व हर वर्ष सावन माह के पूर्णिमा पर मनाया जाता है, लेकिन इस बार रक्षाबंधन पर्व की तिथि को लेकर कंफ्यूजन बना हुआ है, क्योंकि इस बार सावन पूर्णिमा तिथि 11 अगस्त की सुबह दस बजकर अड़तीस मिनट पर शुरू होगी और 12 अगस्त की सुबह सात बजकर पांच मिनट पर समाप्त हो जाएगी। ऐसे में पूर्णिमा का चांद 11 अगस्त को दिखेगा और पूरे दिन 11 अगस्त को पूर्णिमा रहेगी, इसलिए इस बार रक्षाबंधन का पर्व 11 अगस्त को मनाया जाएगा। दोस्तों, रक्षाबंधन तिथि के साथ ही इस बार रक्षाबंधन के शुभ मुहूर्त को लेकर कंफ्यूजन बना हुआ है। शास्त्रों के अनुसार रक्षाबंधन का पर्व शुभ मुहूर्त में ही मनाना चाहिए, तभी इससे जीवन में खुशियां आती हैं। अगर यह पर्व अशुभ मुहूर्त में मनाया जाए, यानी कि अशुभ मुहूर्त में बहनें भाई की कलाई पर अगर राखी बांधती हैं, तो इससे अशुभ परिणाम भी भुगतने पड़ सकते हैं। इसलिए रक्षाबंधन सदैव शुभ मुहूर्त में ही मनाना चाहिए। उत्तर भारत में रक्षाबंधन सुबह के समय मनाया जाता है, तो अन्य जगहों पर रक्षाबंधन दोपहर के बाद मनाया जाता है। लेकिन राखी बांधने के लिए भद्रा का ध्यान रखना चाहिए। भद्रा का समय रक्षाबंधन के लिए यानी कि राखी बांधने के लिए निषेध माना जाता है। हिंदू मान्यताओं के अनुसार सभी शुभ कार्यों के लिए भद्रा का त्याग किया जाना चाहिए। भद्रा काल के दौरान राखी बांधने से भाई बहन दोनों को ही विपत्तियों का सामना करना पड़ता है, साथ ही माँ लक्ष्मी भी नाराज हो जाती हैं। इस बार सावन पूर्णिमा 11 अगस्त और 12 अगस्त दोनों ही दिन है, लेकिन रक्षाबंधन का पर्व 11 अगस्त को मनाया जाएगा और 11 अगस्त को पूरे दिन भद्रा काल रहेगा। भद्रा का मुख इस बार शाम छह बजकर अठारह मिनट से रात आठ बजे तक रहेगा। भद्रा पूंछ 11 अगस्त को शाम पांच बजकर सत्रह मिनट से शाम छह बजकर अठारह मिनट तक रहेगा और भद्रा काल की समाप्ति रात आठ बजकर इक्यावन मिनट पर होगी। कुछ लोगों का ऐसा मानना है कि प्रातःकाल में भद्रा मुख का त्याग कर भद्रा पूंछ के दौरान रक्षाबंधन किया जा सकता है, लेकिन हम इस चीज की सलाह आपको बिल्कुल नहीं देंगे। भद्रा काल का मुख हो या फिर पूंछ हो, भद्रा के दौरान भूल कर भी राखी ना बांधें।
इसलिए इस बार रक्षाबंधन पर राखी बांधने का शुभ मुहूर्त 11 अगस्त की रात आठ बजकर इक्यावन मिनट से शुरू होगा। रात आठ बजकर इक्यावन मिनट से आप देर रात तक किसी भी समय राखी बांध सकते हैं। कुछ जगह पर राखी बांधने से पहले कुछ भी नहीं खाया जाता, यानी कि भोजन नहीं किया जाता। अगर आपके घर भी ऐसी मान्यता है तो आप दिन में फलहार कर सकते हैं, लेकिन राखी आप भद्रा समाप्त होने के बाद ही बांधें। भद्रा समाप्त होने के बाद शुभ मुहूर्त में राखी बांधने से भाई बहन को मां लक्ष्मी की भी कृपा प्राप्त होती है और जीवन में खुशियां आती हैं। राखी बांधने के लिए राखी की थाली में कुछ जरूरी चीजें अवश्य रखें। सबसे पहले तो राखी रखें, फिर चंदन टीका करने के लिए, या फिर आप कुमकुम भी रख सकती हैं। वहीं अक्षत भी बहुत जरूरी होता है। अक्षत यानी कि कच्चा साबुत चावल, क्योंकि इससे भाई के जीवन से सभी नकारात्मक ऊर्जा दूर रहेगी। तिलक करने के बाद आप तिलक पर थोड़े से साबुत चावल यानी कि अक्षत अवश्य ही लगाएं। इसके साथ ही पूजा की थाली में आप नारियल भी अवश्य रखें। हिंदू धर्म में नारियल का विशेष महत्व होता है। पूजन के बाद भाई को नारियल अवश्य दें, इससे भाई के जीवन में सुख समृद्धि बनी रहेगी। एक दीपक अवश्य रखें। दीपक जलाकर भाई की आरती जरूर उतारें और फिर भाई को मिष्ठान भी अपने हाथ से अवश्य खिलाएं। ऐसा करने से भाई बहन के रिश्ते में मिठास आने लगती है। भाई के राखी बांधने से पहले इस थाली को आप अपने मंदिर में रखें। दीपक जलाकर भगवान जी की आरती करें, भगवान जी को तिलक लगाएं। इसके पश्चात ही आप अपने भाई की आरती कर भाई को राखी बांधें। आज के दिन महिला हो या पुरुष, सभी को अपने इष्ट को भी राखी अवश्य ही बांधनी चाहिए, क्योंकि वही हमारी रक्षा करते हैं। भगवान का पूजन करने के पश्चात अब आप भाई को उत्तर या पूर्व दिशा की तरफ मुख करवाकर बैठाएं और फिर भाई के मस्तक पर तिलक करें। उसके पश्चात राखी बांधें। भाई के दाहिने हाथ पर राखी बांधनी चाहिए। दाहिना यानी कि राइट हैंड पर राखी बांधें। राखी बंधवाते समय भाई को अपने सिर पर कपड़ा या रुमाल अवश्य ही रखना चाहिए। रक्षाबंधन का पर्व उपाय के लिए भी बहुत खास माना जाता है। इस दिन आसान से उपाय कर आप अपने जीवन से कष्टों को दूर कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों, जानते हैं रक्षाबंधन पर किए जाने वाले कुछ आसान से उपाय। दोस्तों, अगर आपका कोई काम लंबे समय से अटका हुआ है तो रक्षाबंधन के दिन आप पूजन करते समय भगवान श्री गणेश के सामने दो साबुत लौंग और एक सुपारी रखें और फिर भगवान श्री गणेश का पूजन करें और ओम गण गणपतये नमः मंत्र का ग्यारह बार जाप करें।
अगर हो सके तो मंत्र का 108 बार जाप करें, ऐसा करने से अधिक लाभ होगा। पूजन के पश्चात भगवान श्री गणेश से कार्य को पूर्ण करने की प्रार्थना करें। फिर दोस्तों, जब भी आप अपने किसी जरूरी काम के लिए जाएं तो इन लौंग और सुपारी को अपनी जेब में रख कर लेके जाएं। आप चाहें तो इन्हें परमानेंट अपने पर्स में भी रख सकते हैं। ऐसा करने से आप जिस भी काम के लिए जाएंगे, भगवान श्री गणेश की कृपा से वह काम तुरंत ही पूरा हो जाएगा। अगर आपके व्यापार में वृद्धि नहीं हो रही है, धन संबंधी समस्या बनी हुई है, तो रक्षाबंधन के दिन आप देवी माँ लक्ष्मी जी के मंदिर में जाएं या फिर आप अपने घर पर ही माँ लक्ष्मी का पूजन करें। पूजन करने के लिए माँ को कुमकुम से तिलक करें और माँ लक्ष्मी जी के सामने आप शुद्ध घी का दिया जलाएं और एक सुगंधित धूपबत्ती जलाएं और दूध और चावल की खीर बनाएं। इस खीर में आप 5 प्रकार के सूखे मेवे डालें और फिर इस खीर का माँ लक्ष्मी जी को भोग लगाएं। भोग लगाने के पश्चात ओम महालक्ष्मी नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। अगर आपके यहाँ कमल गट्टे की माला हो तो उस माला पर आप इस मंत्र का जाप करें। कमल गट्टा माँ लक्ष्मी को अत्यधिक प्रिय है। पूजन के पश्चात सबसे पहले इस खीर को आप बच्चों में प्रसाद के रूप में बांटें। आप अपने परिवार में भी बच्चों को दे सकते हैं या आस पड़ोस में या मंदिर में जाकर भी बच्चों को यह प्रसाद दे सकते हैं और फिर इसे प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी की कृपा से व्यापार में वृद्धि होती है और धन का लाभ होता है। रक्षाबंधन का पर्व सावन पूर्णिमा पर होता है और पूर्णिमा तिथि माँ लक्ष्मी को अत्यधिक प्रिय है। यह दिन माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए बहुत खास माना जाता है। इसलिए इस पर्व पर आप इस आसान से उपाय को कर माँ लक्ष्मी की कृपा अवश्य ही प्राप्त करें। रक्षाबंधन पर धन वृद्धि के लिए आप एक अन्य उपाय भी कर सकते हैं। इस उपाय को करने के लिए आप लाल रंग की मिट्टी का एक घड़ा लें और उसमें एक पानी वाला नारियल रख दें और फिर इसके मुंह को आप लाल रंग के कपड़े से बांध दें। फिर आप इस मटके को माँ लक्ष्मी का नाम लेते हुए शुद्ध बहते हुए जल में विसर्जित कर दें। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी की कृपा से धन में वृद्धि होती है। अगर किसी व्यक्ति ने आपके पैसे उधार ले रखे हैं और वह आपके पैसे नहीं चुका रहा है तो आप रक्षाबंधन के दिन एक सूखे कपूर का काजल बना लें और फिर एक साफ कागज लें और उस कागज पर कपूर से आप उस व्यक्ति का नाम लिख दें जो आपके पैसे नहीं लौटा रहा है।
अब आप इस कागज को मोड़कर तय कर दें और माँ लक्ष्मी से पैसे वापस दिलाने की प्रार्थना करें। इस तरह प्रार्थना करने के पश्चात दोस्तों अब आप इस कागज को लेकर पीपल वृक्ष पर जाएं। पीपल वृक्ष के पास जाकर दोस्तों इस पेपर को आप जमीन पर रख दें और इसके ऊपर कोई भारी पत्थर रख दें और फिर अपने घर वापस आ जाएं। आपको इसे पीपल वृक्ष के बिल्कुल जड़ में नहीं रखना है, आपको सिर्फ इसे पीपल वृक्ष के आसपास रखना है, ऐसी जगह पर जहां पीपल की छाया आती हो। इस उपाय को करने से मां लक्ष्मी की कृपा से उधार दिया हुआ पैसा जल्द ही वापस मिल जाता है। दोस्तों रक्षाबंधन के पावन पर्व पर इन आसान से उपाय को कर इनसे लाभ अवश्य ही प्राप्त करें। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें और यूजफुल वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। Thanks for watching. Radhe Radhe.